हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे चैनल Avivision में। आज मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों के समक्ष पॉलिटिकल थ्योरी से रिलेटेड 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चन आने वाले NTA UGC NET exam political science के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है तथा अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी ये क्वेश्चंस बेनिफिशियल है। तो आप सभी लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो हैं इन सभी क्वेश्चंस को अपने से अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिए, क्वेश्चन को पढ़िए और वीडियो को पॉज करके आंसर देने की कोशिश कीजिए और अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें ताकि आपको पता चल सके कि आपके आने वाली एग्जाम के लिए आपकी प्रिपरेशन कैसी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो सेशन। ये हमारे पॉलिटिकल थ्योरी से रिलेटेड एमसीक्यू के टेस्ट सीरीज का वीडियो पार्ट टू होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा है कि स्वतंत्रता का आशय एक व्यक्ति पर उसके सहयोगी व्यक्ति द्वारा बाध्यता या बल प्रयोग का अभाव है। यह स्टेटमेंट किसने कहा है, आपको ये बताना है। ऑप्शन ए है मिल्टन फ्रीडमैन, ऑप्शन बी है T H Green, option C है अमर्त्य सेन और ऑप्शन डी है रूसो। आपको ये बताना है कि ये स्टेटमेंट किसका है कि स्वतंत्रता का आशय एक व्यक्ति पर उसके सहयोगी व्यक्ति द्वारा बाध्यता या बल प्रयोग का अभाव है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा मिल्टन फ्रीडमैन। मिल्टन फ्रीडमैन का ये स्टेटमेंट है कि स्वतंत्रता का आशय एक व्यक्ति पर उसके सहयोगी व्यक्ति द्वारा बाध्यता या बल प्रयोग का अभाव है। मतलब एक व्यक्ति है और उसका कोई सहयोगी व्यक्ति है तो उस व्यक्ति के द्वारा अपने सहयोगी पर बल प्रयोग नहीं किया जा सकता है। मतलब अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए उस पर बल प्रयोग नहीं किया जा सकता है या बाध्यकारी रूप से उससे कोई कार्य नहीं करवाया जा सकता है। मिल्टन फ्रीडमैन का ऐसा कहना था। और मिल्टन फ्रीडमैन की एक फेमस बुक है कैपिटलिज्म एंड फ्रीडम, जो 1962 में पब्लिश हुई थी। इन्होंने अपनी इस पुस्तक में नकारात्मक स्वतंत्रता की संकल्पना का प्रतिपादन भी किया है और इसी पुस्तक में उन्होंने स्वतंत्रता के इस आशय का विश्लेषण किया है कि स्वतंत्रता का आशय एक व्यक्ति पर उसके सहयोगी व्यक्ति द्वारा बाध्यता या बल प्रयोग का अभाव है। तो आपको इनके बुक का नाम याद रखना है और उनके पब्लिश ईयर को भी याद रखना है। इनके बुक का नाम कैपिटलिज्म एंड फ्रीडम है जो 1962 में पब्लिश हुई थी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थक नहीं है? आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में से जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से कौन पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर नहीं है।
कौन ऐसा विचारक है जो पॉजिटिव लिबर्टी का समर्थक नहीं है? ऑप्शन ए है ग्रीन, टी एच ग्रीन इनका पूरा नाम है, थॉमस हिल ग्रीन। बी है अर्नेस्ट बार्कर, सी है हेरोल्ड जे लास्की और डी है मिल्टन फ्रीडमैन। आपको बताना है कि इनमें से कौन सकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थक नहीं है। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। वीडियो को पॉज कीजिए और आप अपना आंसर देने की कोशिश कीजिए। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा Milton Friedman. Milton Friedman Milton Friedman जो है वो निगेटिव लिबर्टी के सपोर्टर हैं। मिल्टन फ्रीडमैन निगेटिव लिबर्टी के सपोर्टर हैं, ये पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर नहीं है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन निगेटिव लिबर्टी का समर्थक नहीं है? आपको ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन ऐसे विचारक है जो नकारात्मक स्वतंत्रता के समर्थक नहीं है। नहीं है पर फोकस करना है हम लोगों को। ए है बेंथम, बी है टी एच ग्रीन, सी है जे एस मिल और डी है हर्बर्ट स्पेंसर। आप बताइए कि इनमें से कौन से निगेटिव लिबर्टी के सपोर्टर नहीं है। बताइए, वीडियो को पॉज कीजिए और अपना आंसर अपने से देने की कोशिश कीजिए। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा T H Green. T H Green negative liberty के सपोर्टर नहीं है, बल्कि ये पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसके अनुसार स्वतंत्रता के तीन प्रकार होते हैं? प्रथम व्यक्तिगत स्वतंत्रता, द्वितीय राजनीतिक स्वतंत्रता और तृतीय आर्थिक स्वतंत्रता। ऑप्शन ए है हीगल, ऑप्शन बी है ग्रीन और ऑप्शन सी है रूसो और डी है H J Laski, that means कि हेरोल्ड जे लास्की। आपको बताना है कि किन्होंने स्वतंत्रता के तीन प्रकारों का जिक्र किया है। प्रथम व्यक्तिगत स्वतंत्रता, सेकेंड राजनीतिक स्वतंत्रता और थर्ड आर्थिक स्वतंत्रता। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हेरोल्ड जे लास्की। लास्की ने स्वतंत्रता के तीन प्रकार बताए हैं। प्रथम व्यक्तिगत स्वतंत्रता, इंडिविजुअल लिबर्टी, सेकंड राजनीतिक स्वतंत्रता, पॉलिटिकल लिबर्टी और थर्ड है आर्थिक स्वतंत्रता, इकोनॉमिक लिबर्टी। तो आपको लर्न कर लेनी है अच्छे से, ये एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछी जा सकती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, किसने कहा है कि स्वतंत्रता का अर्थ ऐसी दशाओं की उपलब्धता से है जिसमें मनुष्य के विकास का सर्वोत्तम अवसर उपलब्ध हो? बताइए कि ये स्टेटमेंट किसका है कि स्वतंत्रता का अर्थ ऐसी दशाओं की उपलब्धता से है जिसमें मनुष्य के विकास का सर्वोत्तम अवसर उपलब्ध हो सके।
ऑप्शन ए है हेरोल्ड जे लास्की, ऑप्शन बी है T H Green, option C है हीगल और ऑप्शन डी है लियो स्ट्रॉस। आपको बताना है कि ये स्टेटमेंट किसका है, किन्होंने कहा है कि स्वतंत्रता का अर्थ ऐसी दशाओं की उपलब्धता से है जिसमें मनुष्य के विकास का सर्वोत्तम उपलब्ध हो सके। बताइए, सर्वोत्तम अवसर उपलब्ध हो सके, किनका है ये स्टेटमेंट? तो देखिए ये स्टेटमेंट है एच जी लास्की का। हेरोल्ड जे लास्की ने ये स्टेटमेंट दिया है कि स्वतंत्रता का अर्थ ऐसे कंडीशन की उपलब्धता से है, ऐसे कंडीशन अवेलेबल होने चाहिए जिसमें मनुष्य जो है अपना डेवलपमेंट कर सके, है ना। तो उनको ऐसा कहना था। और इसलिए हेरोल्ड जे लास्की का ये भी मानना था कि स्वतंत्रता अधिकारों से उत्पन्न होती है। हेरोल्ड जे लास्की का मानना था कि स्वतंत्रता अधिकारों से उत्पन्न होती है। क्यों? क्योंकि लास्की के अनुसार बिना अधिकारों के स्वतंत्रता नहीं हो सकता है। जब तक आपके पास राइट्स नहीं रहेगा, एक इंडिविजुअल के पास जब तक राइट्स नहीं रहेगा तब तक उसे लिबर्टी नहीं मिल सकता है, क्योंकि बिना अधिकारों के मनुष्य कानूनों को मानने के लिए बाध्य नहीं हो सकता, जो कि उसके व्यक्तित्व की आवश्यकताओं से संबंधित होते हैं। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा है कि राज्य की आज्ञा का पालन करना ही स्वतंत्रता है? बताइए स्टेटमेंट किसका है? ऑप्शन ए है ग्रीन, ऑप्शन बी है हीगल, ऑप्शन सी है लास्की और ऑप्शन डी है मैकफरसन। बताइए किन्होंने ये कहा है कि राज्य की आज्ञा का पालन करना ही स्वतंत्रता है? ये स्टेटमेंट किसका है आपको बताना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हीगल। हीगल ने कहा था कि अगर आप स्वतंत्रता को फील करना चाहते हैं, अगर आप लिबर्टी को महसूस करना चाहते हैं तो आप राज्य की आज्ञा का पालन कीजिए, उसके आज्ञा का अवहेलना आप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको लिबर्टी चाहिए तो आपको राज्य की आज्ञा का पालन करना होगा। अगर आप एक स्टेट के कमांड को फॉलो कर रहे हैं, अगर, अगर आप स्टेट के कमांड को पालन कर रहे हैं तो उसी में आपको स्वतंत्रता का एहसास होगा, हीगल का ये कहना था। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किसने कहा है कि सकारात्मक स्वतंत्रता एक पूर्ण मानव के रूप में कार्य करने की स्वतंत्रता है, यह मानव की अपने विकास करने की शक्ति है। बताइए ये बात किसने कहा है कि सकारात्मक स्वतंत्रता एक पूर्ण मानव के रूप में कार्य करने की स्वतंत्रता है और यह मानव की अपने विकास करने की शक्ति है। ऑप्शन ए है हीगल, ऑप्शन बी है फ्रीडमैन, ऑप्शन सी है बार्कर, ऑप्शन डी है मैकफरसन। बताइए ये स्टेटमेंट किसका है, बताइए।
तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैकफरसन। मैकफरसन का ये स्टेटमेंट है कि सकारात्मक स्वतंत्रता एक पूर्ण मानव के रूप में कार्य करने की स्वतंत्रता है और यह मानव की अपने विकास करने की शक्ति है। देखिए मैकफरसन जो थे, मैकफरसन ने बर्लिन के स्वतंत्रता सिद्धांत की भी आलोचना की। मैकफरसन ने आइजिया बर्लिन के जो स्वतंत्रता सिद्धांत है उसकी भी आलोचना की है और उन्होंने कहा है कि स्वतंत्रता की उदारवादी अवधारणा ने स्वतंत्रता के महत्व को ही खत्म कर दिया है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन एट है हमारा, very very important question. Atlantic Charter में पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने चार प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन किया था। इनमें से कौन नहीं है? इनमें से कौन वो नहीं है? उन्होंने चार प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन किया था एटलांटिक चार्टर में। ऑप्शन ए है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ऑप्शन बी है उपासना की स्वतंत्रता, ऑप्शन सी है आर्थिक स्वतंत्रता और ऑप्शन डी है अभाव की स्वतंत्रता। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। वीडियो को पॉज कीजिए और अपना आंसर देने की कोशिश कीजिए। बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। अगर आप अभी मेहनत करते हैं तो आपको आने वाले एग्जाम में ज़्यादा प्रॉब्लम का ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा, आसानी से हर क्वेश्चन को डील कर पाएंगे। तो बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। मेहनत तो करनी पड़ेगी आपको, नहीं मेहनत कीजिएगा तो सफलता हासिल कैसे होगी। एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से रीड कीजिए और उसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। अटलांटिक चार्टर में पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट ने चार प्रकार की स्वतंत्रताओं का वर्णन किया था। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा आर्थिक स्वतंत्रता। उन्होंने चार प्रकार की स्वतंत्रताओं में आर्थिक स्वतंत्रता का जिक्र नहीं किया है। तो बताइए आप सभी लोग कि इसके स्थान पर कौन सी स्वतंत्रता का उन्होंने जिक्र किया था। तो इसके स्थान पर उन्होंने भय से स्वतंत्रता की बात की थी, भय से स्वतंत्रता की बात की थी। तो उन्होंने अटलांटिक चार्टर में चार प्रकार की स्वतंत्रता की बात की, जिसमें फर्स्ट है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, बी है उपासना की स्वतंत्रता, सी है भय से स्वतंत्रता और डी है अभाव की स्वतंत्रता। तो ये चार प्रकार की स्वतंत्रता अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट के द्वारा वर्णित की गई थी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन स्वतंत्रता को मुक्ति के रूप में वर्णित करते हैं, अर्थात लिबरेशन के रूप में। लिबरेशन के रूप में लिबर्टी को कौन देखते हैं? मार्क्सिस्ट, नियो मार्क्सिस्ट, लिबरलिस्ट या फिर नियो लिबरलिस्ट। आपको बताना है कि मार्क्सवादी, नव मार्क्सवादी, उदारवादी या फिर नव उदारवादी, कौन इनमें से स्वतंत्रता को मुक्ति के रूप में वर्णित करते हैं, बताइए।
बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मार्क्सिस्ट, दैट मीन्स कि मार्क्सवादी। मार्क्सवादियों ने स्वतंत्रता को मुक्ति के रूप में वर्णित किए हैं। मार्क्सवादियों ने स्वतंत्रता को मुक्ति के रूप में वर्णित किया है। आपको ये बात याद कर लेनी है अच्छे से। मार्क्स के अनुसार क्या था, मार्क्स क्या बोलते थे? मार्क्स का कहना था कि स्वतंत्रता का आशय व्यवस्थाओं का अभाव है। स्वतंत्रता का आशय व्यवस्थाओं का अभाव है, दैट मीन्स कि absence of compulsions, absence of compulsion is liberty. अगर आपके पास किसी भी प्रकार की मजबूरी नहीं है, आप विवश नहीं है किसी भी चीज़ के लिए, मजबूर नहीं है, बाध्य नहीं है किसी भी कार्य को करने के लिए, दैट मीन्स कि आप स्वतंत्र हैं। और ये बात कार्ल मार्क्स ने 1844 के में रचित, 1844 में रचित अपने पेरिस मैन्युस्क्रिप्ट्स में कही है। पेरिस मैन्युस्क्रिप्ट्स उनकी एक रचना है जो 1844 में पब्लिश हुई थी और उनमें उसी रचना में ये बात उन्होंने की है। और देखिए मार्क्सवादियों का क्या है, मार्क्सवादियों का मानना है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता पर सबसे बड़ा प्रतिबंध आर्थिक कारणों से लगता है। और उनका ये भी मानना था कि पूंजीवादी समाज में व्यक्ति दोहरा जीवन जीने को विवश है। राजनीतिक नागरिक रूप में वहाँ समानता दिखाई देती है, लेकिन उत्पादन के साधनों पर तथा आर्थिक संसाधनों पर आप देखिएगा तो मुट्ठी मुट्ठी भर लोगों का अधिकार होता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इन निम्न में से कौन स्वतंत्रता को स्वायत्तता के रूप में परिभाषित किया? इनमें से कौन से एक ऐसे थिंकर हैं जिन्होंने लिबर्टी को ऑटोनॉमी के रूप में डिफाइन किया है? ऑप्शन ए है जोसेफ राज, ऑप्शन बी है स्किनर, ऑप्शन सी है हर्बर्ट मर्क्यूच और ऑप्शन डी है जॉन रॉल्स। बताइए कि किन्होंने स्वतंत्रता को स्वायत्तता के रूप में वर्णित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जोसेफ राज। जोसेफ राज ने स्वतंत्रता को स्वायत्तता के रूप में परिभाषित किया है। आपको ये बात लर्न कर लेनी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, escape from freedom book is written by Erich Fromm, Joseph Raz, Skinner या फिर चार्ल्स टेलर। इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा बताइए आप। बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है एस्केप फ्रॉम फ्रीडम। बताना है आपको कि किसके द्वारा ये बुक लिखी गई है।
तो देखिए ये बुक जो है वो एरिक फ्रॉम के द्वारा लिखी गई है। एरिक फ्रॉम की ये रचना है एस्केप फ्रॉम फ्रीडम, और ये जो बुक है वो 1941 में पहली बार पब्लिश हुई थी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, यूएसए में ये पब्लिश हुई थी 1941 में एस्केप फ्रॉम फ्रीडम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fear from freedom book is written by Marcuse, Joseph Raz, Erich Fromm, Nelson Mandela. तो देखिए इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर हो जाएगा एरिक फ्रॉम। एरिक फ्रॉम के द्वारा ही ये बुक पब्लिश की गई है। और एक बात आप याद रखिएगा कि एस्केप फ्रॉम फ्रीडम का ही एक ये वर्सन है और 1942 में ये बुक पब्लिश हुई थी यूनाइटेड किंगडम के अंदर। तो यूनाइटेड किंगडम में जस्ट एक साल बाद एस्केप फ्रॉम फ्रीडम की रचना को ही एक न्यू मॉडल में प्रस्तुत किया गया और उसका नाम दे दिया गया फियर फ्रॉम फ्रीडम। दोनों ही लगभग एक ही बुक है और दोनों ही जो है वो एरिक फ्रॉम के द्वारा लिखी गई है। फियर फ्रॉम फ्रीडम 1942 में पब्लिश हुई, जबकि एस्केप फ्रॉम फ्रीडम 1941 में पब्लिश हुई है। ये बात आपको लर्न कर लेनी है अच्छे से। और ये जो बुक है वो एरिक फ्रॉम की, एरिक फ्रॉम की रचना है। ये बुक एरिक फ्रॉम की है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन 13 है, किसने कहा है कि स्वतंत्रता का आशय विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है? स्वतंत्रता का आशय विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है, लेकिन यह विधि तार्किक या औचित्यपूर्ण होनी चाहिए। बहुत ही अच्छी कोटेशन है। बताइए कि किसका कहना है कि स्वतंत्रता का आशय विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है। विधि से दैट मीन्स कि लॉ के बाहर जाकर अगर आप कोई कार्य कर रहे हैं और आपको ये लग रहा है कि आप लिबर्टी को एक्सपीरियंस कर पा रहे हैं, तो वो स्वतंत्रता नहीं है एक्चुअल में। आप किसी लॉ के अंतर्गत रहकर कार्य कर रहे हैं, उसमें आपकी स्वतंत्रता होनी चाहिए। लेकिन वो लॉ कैसी होनी चाहिए? वो लॉजिकल होनी चाहिए। वो जो लॉ है वो लीगल होनी चाहिए, लॉजिकल होनी चाहिए। तो ये स्टेटमेंट किसका है? ऑप्शन ए है मैकिन, ऑप्शन बी है जोसेफ राज, ऑप्शन सी है फ्राइडमैन और ऑप्शन डी है अमर्त्य सेन। बताइए कौन सा इसमें ऑप्शन करेक्ट होगा? किन्होंने कहा कि स्वतंत्रता का आशय विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है, लेकिन यह विधि कैसी होनी चाहिए? तार्किक या औचित्यपूर्ण होनी चाहिए। तो देखिए ये स्टेटमेंट है मैकिन का। मैकिन ने कहा है कि स्वतंत्रता का आशय विधि के अंतर्गत स्वतंत्रता है, लेकिन यह विधि लॉजिकल और रैशनल होनी चाहिए, लीगल होनी चाहिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्रता की गणतंत्रीय संकल्पना का विचार दिया है? ये क्वेश्चन ऐसे है जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपसे पूछे जा सकता है, इसलिए इन एक एक क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है, स्किप नहीं करना है वीडियो को। आप देखिए अच्छे से और अपने से आंसर देने की कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए, क्योंकि मेहनत ही सफलता की कुंजी है। इस परिश्रम ही है जो आपको सफलता की ओर ले जाती है। बताइए इसका क्या ऑप्शन होगा? Option A Skinner, option B Erich Fromm, option C Nelson Mandela, option D Amartya Sen. बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर कि स्वतंत्रता की गणतंत्रीय संकल्पना का विचार किन्होंने दिया है? अगर आप लिबर्टी के कॉन्सेप्ट को पॉलिटिकल थ्योरी के अंतर्गत आप लिबर्टी के कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से पढ़े होंगे तो इन सभी क्वेश्चन का आंसर आपको मालूम होगा। तो देखिए ये दिया है निम्न स्वतंत्रता की गणतंत्रीय संकल्पना का विचार जो है वो स्किनर ने दिया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन 15 है, निम्नलिखित में से किसकी स्वतंत्रता की संकल्पना को बाध्यकारी स्वतंत्रता भी कहा जाता है? आपको ये बताना है कि किसकी स्वतंत्रता की संकल्पना को बाध्यकारी स्वतंत्रता के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन ए है हीगल, ऑप्शन बी है ग्रीन, ऑप्शन सी है रूसो और ऑप्शन डी है जोसेफ राज। बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा रूसो। रूसो की स्वतंत्रता की संकल्पना को बाध्यकारी स्वतंत्रता के रूप में जाना जाता है। देखिए रूसो के लिए स्वतंत्रता का अर्थ क्या है? रूसो के लिए स्वतंत्रता का अर्थ अपने नैतिक इच्छा का पालन करना है। अगर आप अपने मॉरल विल का पालन कर रहे हैं, दैट मीन्स कि आप अपने आप को स्वतंत्र फील कर रहे हैं। और उन्होंने कहा था कि समुदाय की भलाई के लिए कार्य करना ही स्वतंत्रता है। रूसो की स्वतंत्रता को बाध्यकारी स्वतंत्रता, दैट मीन्स कि फ्रीडम ऑफ पैराडॉक्स के रूप में जाना जाता है। और रूसो का एक फेमस स्टेटमेंट भी है, वो कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने सामान्य इच्छा का पालन नहीं करेंगे, जो व्यक्ति अपने सामान्य इच्छा की पा, का पालन नहीं करेंगे, उस व्यक्ति को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य किया जाएगा। और इसी कारण से उन्हें फांसीवाद के विचार का दार्शनिक पिता भी कहा जाता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से किसकी स्वतंत्रता की संकल्पना को परिवार की स्वतंत्रता भी कहा जाता है? ऑप्शन ए है रॉल्स, ऑप्शन बी है जोसेफ राज, ऑप्शन सी है फ्राई मिल्टन फ्रीडमैन और ऑप्शन डी है स्किनर। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जॉन रॉल्स। जॉन रॉल्स की स्वतंत्रता की संकल्पना को परिवार की स्वतंत्रता भी कहा जाता है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, निम्नलिखित में से किसने आधुनिक राज्य में मिलने वाली स्वतंत्रता को पुरुषवादी स्वतंत्रता के रूप में व्यक्त किया है? ऑप्शन ए है कैरोल पैटमैन, ऑप्शन बी है जॉन रॉल्स, ऑप्शन सी है जोसेफ राज और ऑप्शन डी है स्किनर। बताइए बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा कैरोल पैटमैन। कैरल कैरोल पैटमैन ने आधुनिक राज्य में मिलने वाली स्वतंत्रता को पुरुषवादी स्वतंत्रता कहा है। तो आपको ये जो फैक्ट्स हैं ये याद कर लेनी है, अच्छे से लर्न कर लेनी है कि किन्होंने स्वतंत्रता को किस रूप में व्यक्त किया है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एटीन है, morality of freedom book is written by, option A है जोसेफ राज, ऑप्शन बी है अमर्त्य सेन, ऑप्शन सी है नेल्सन मंडेला और ऑप्शन डी है स्किनर। बताइए कि ये जो बुक है वो किसके द्वारा लिखी गई है, मोरालिटी ऑफ फ्रीडम? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जोसेफ राज। ये बुक जो है जोसेफ राज के द्वारा लिखी गई है और ये जो बुक है वो 1986 में पब्लिश हुई थी। ये बुक 1986 में पब्लिश हुई है, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने कहा है कि मानव जीवन में ऐसा कोई संबंध नहीं है जिसमें वह दूसरों से संबंधित ना हो? आप खुद ये चीज़ सोच के देखिए कि ह्यूमन लाइफ का कोई ऐसा रिलेशन है जिसमें वह दूसरों से संबंधित ना हो, अर्थात वह पूरी तरह से मुक्त हो। तो स्वतंत्रता की व्यापक भावना स्वतंत्रता पर प्रतिबंध प्रतिबंध की मांग कर रही है या प्रतिबंध की मांग करती है। मतलब लिबर्टी पर कुछ रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए, ऐसा डिमांड कर रही है। स्वतंत्रता खुद डिमांड कर रही है कि लिबर्टी पर कुछ रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए। तो बताइए कि ये किसका स्टेटमेंट है? बहुत ही अच्छी स्टेटमेंट है। Option A Laski, option B है जेरेमी बेंथम, ऑप्शन सी है जॉन स्टुअर्ट मिल और ऑप्शन डी है लियो स्ट्रॉस। बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा लियो स्ट्रॉस। लियो स्ट्रॉस के द्वारा यह स्टेटमेंट दिया गया है कि मानव जीवन में ऐसा कोई संबंध नहीं है जिसमें वह दूसरों से संबंधित ना हो, अर्थात वह पूरी तरह से मुक्त हो। स्वतंत्रता की व्यापक भावना स्वतंत्रता पर प्रतिबंध की मांग करती है। ऐसा वो क्यों कहता है? क्योंकि वो कहता है कि आप सिर्फ एक इंडिविजुअल नहीं है, आपके साथ बहुत लोग कनेक्टेड हैं, आपके साथ बहुत लोग जुड़े हुए हैं। आप कोई ऐसा कार्य न करें जिससे दूसरों की भी स्वतंत्रता बाधित हो।
आपको स्वतंत्र रहना, आप स्वतंत्र रहिए, एक इंडिविजुअल को स्वतंत्र रहने का राइट्स है, लेकिन उसकी स्वतंत्रता की वजह से किसी दूसरे की स्वतंत्रता बाधित हो, वो स्वतंत्रता नहीं हो सकती। उस स्वतंत्रता पर कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है, क्योंकि आपका जीवन सिर्फ आपके लिए ही नहीं है, बल्कि आपके जीवन के साथ और भी अनेक लोग भी जुड़े हुए हैं, इसलिए आपके लिबर्टी पर कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, किसने कहा है कि विधि के अभाव में स्वतंत्रता नहीं हो सकती? बताइए ये स्टेटमेंट किसका है? ऑप्शन ए है जॉन लॉक, ऑप्शन बी है रूसो, ऑप्शन सी है बर्लिन, ऑप्शन डी है मिल्टन फ्रीडमैन। बताइए आज का लास्ट क्वेश्चन और very very most important question. ये क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है और पूछी भी गई है। बताइए, विधि के अभाव में स्वतंत्रता नहीं हो सकती, ये किसका स्टेटमेंट है? तो ये स्टेटमेंट है जॉन लॉक का। जॉन लॉक को फादर ऑफ लिबरलिज्म भी कहा जाता है, अर्थात जॉन लॉक उदारवाद के पिता थे। जॉन लॉक को उदारवाद का जनक कहा जाता है। और जॉन लॉक ने मानव के तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकारों को, अधिकारों की बात की, जिनमें उन्होंने स्वतंत्रता के अधिकार को भी शामिल किया था। उन्होंने कहा था मानव के तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकार होता है। फर्स्ट जीवन का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार और थर्ड उन्होंने बताया था संपत्ति का अधिकार। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। यदि आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को अपने सारे उन दोस्तों के साथ शेयर करें जो UGC NET exam political science की और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हों। और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हम हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।